आज हम जो डिसक्स करेंगे वह पोजीशनिंग को टॉपिक आपका बुक से है तो यह पूरे आपके जितने भी टॉपिक्स है वह बुक में कवर अप है बस मैं कि कुछ टॉपिक्स हमें मिल नहीं रहते तो हमने इसको बुक से कवर अप कर लिया है क्योंकि इसमें जाधा अपने प्रोडुक्त से रिलेटेड एक इमेज करते है कि हमारा प्रोडक्त क्यों अच्छा है जाधा है इसलिए हम अपने प्रोडक्त को से ल करने इस ताना से से तो पॉजीशनिंग का मीनिंग है वह आप देख लेगा यह कौटलर की डेफिनिशन दे रखिये हैं पॉजी आप अपर को आप आप ज्यादा के आप दिएक्ट करने का धिकर दिएक्ट करने नहीं स्टिएटन कर रहे हैं यह से है, services भी हो सकती है and image to occupy a distinctive place, एक image बना रहे हैं, किसलिए बना रहे हैं, ताकि हम target customer के mind में एक अपनी अलग पहचान बना सके उसको हम positioning कहते हैं जिसे अब अगर class की बात करें, तो class में 50 students होते हैं, तो सब एक जैसे नहीं होते हैं जब exam होता है तो कुछ top 3 students भी होते हैं top 10 students होते हैं, तो वो क्या करते हैं वो students अलग एक अपनी position create करते हैं in the minds of the rest of the students or the teachers, ठीक है, तो same companies भी क्या करती है, market में एक जैसे बहुत सारे product हैं, बट हमारा product अलग क्यों है और customer हमारा product क्यों खरीदे उसकी वो आप लोगों को पता होगा, orbit हम किसको बोलते थे, साइंस में आपने पड़ा होगा कि जितने भी आपके solar system में planets है, आर्थ, मून या जितने भी other planets है, जूपिटर है, सैचन, सैटन है तो वो सब क्या करते है, revolve करते है, around the sun, और वो किस में revolve करते है, अपनी defined orbit में, मतलब उनकी एक path fix है, उसी पे उनको चलना है तो सैन positioning की importance यह है, कि वो help करता है company को, कि एक direction में अपनी image create करता है, customer के mind में अब यह point यह है, कि अगर आप सही direction में image create करोगे ना, तो customer तक वो पहुचेगी, अगर आप गलत तरीका adopt कर रहे हो, या गलत तरीके से positioning कर रहे हो, तो customer के mind में आपकी image अच्छी नहीं बनेगी, और plus नहीं उनके mind में आपकी positioning भी अच्छी नहीं होगी फिर क्या हो जाता है, मापका product decline होने लगता है, market से चला जाता है, लोग पूछते नहीं है product को, तब उस case में आपको अपने product की reposition करनी पड़ती है, और जो कि बहुत difficult job है, अपने product को वापस से market में लेके आना, और वापस से उसी stage पे लेके आना, जितना वो पहले sell करता थ तो इसलिए एक pre-determined orbit बनाना बहुत जरूरी है, जिसमें हम अपने product को चला सकें, move कर सकें, ताकि target का समर्दक हमारा product जो है, वो सही direction में पहुँच जाए, और उसकी image सही direction में लोगों तक create हो जाए, second importance of positioning says, connects the product offering with the target market, जो आपका product offering है, product offering क्या है, हम productive, tangible product की भी बात कर रहे हैं और यहां पर जो intangible होते हैं, services वो भी productive के form में होते हैं, तो जो भी company produce कर रही है, उसको हम target market से connect कर सकें, connect करना मतलब उनकी जो needs and wants हैं, उसके हिसाब से हम product बना रहे हैं, तो इस से क्या होगा, connection डेवलप होगा, ठीके, कि आपकी न question preferences के हिसाब से हम product हम बना रहे हैं, तो इनों ने हाप एक लिखा है कि, while target market selection clarifies for whom the product is intended, target market क क्या help करता है, कि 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 के लिए product हम बना रहे हैं, और बाकि जो marketing mix हम four P's use करेंगे, वो हमें help करेंगे positioning create करने में, तो यह positioning क्यों important होती है, positioning helps the company, so that a company can create a connection, between the product they are producing and the target market, कि कैसे वो relate करेंगे, उस company से या अपने company से कैसे वो जोडेंगे, वो positioning help करता है, connect करने का काम, third importance is, product cannot be everything to everyone, उन्होंने काया है, एक product, एक product या कोई भी product, या हम अगर बात करें, जैसे normal soap की बात करें, तो हर कोई soap, एक ही purpose के लिए तो use ही नहीं करता है, जैसे इन्होंने काया है, everything to everyone, सब कुछ सब के लिए नहीं हो सकता, कुछ लोग product खरीबते हैं, for just to show the status, ठीक है, वो अपना status conscious होते हैं, तो वो high class show करने के लिए ही वो महंगे महंगे products, high brands खरीबते हैं, ठीक है, कुछ लोग just उसकी जो features है, या उसका जो actual purpose है, use करने का, या काम है, उसका serve करने का, उ watch के लिए वो यूज करते हैं, अब देखो watch की बात करें, watch आपकी fast track की भी आती है, Titan Raga की भी आती है, Rolex की भी watch आती है, normal Maxima watch भी, Sonata watches भी आती है, तो क्यों उतने prices में differences है, because अपने का brand अलग है, और सबने अपनी image अलग तरीके से create कर रखी है, तो इसलिए हर product की serving होती है, व everything to everyone, या इक उनोंने आपने explain भी कर रहा है, कि normally some unique features of the product, some, कुछ लोग product खरीते है, because of the unique features, कुछ लोग की कुछ special needs होती है, तो वो उसको सर्फ करता है, और कुछ noticeable gap होता है, उसको पूरा करने के लिए, भी हम positioning create करते है, तो आपका depend करेगा कि आपने product की positioning किस बेसिस पर कर र आ रहे हो, या किसी की emotions के based, आप अपना product to sell कर रहे हो, या किसी को status conscious है, तो उसके status को maintain करने के लिए, आप अपना product position कर रहे हो, इपेंड करेगा कि आप किसको target कर रहे हैं, तो यह आपके importance है, next four point says, brand seeks a locus in space through positioning, locus means होता है focal point, और यू कह सकते है, the focus point in the mind of the customer, कि ऐसा है, market में 10 तरह के सावुन है, दस ही तरह के सावुन ने customer के mind में image बना रखी है, या occupy कर रखी है, आपका product, अलग से image कैसे create करेगा mind में, या जो जगा बची भी है, उसको कैसे भरेगा, वो customer के mind में वो आपकी positioning help करती है, तो इसलिए उन्होंने काए कि जो customer आपका है, जो product खरीदने जाएगा, तो कैसे product, आपका product, ये company का product जो है, कैसे customer उसको अलग से highlight करता है दिखेगा, या उसको कैसे पहचानेगा, या उसके image, उसके mind में कैसे retain रहेगी, मतलब बनी रहेगी, ये सारी चीज़ें आपकी positioning help करेगा, तो positioning क्या help करेगा, brand seeks a local point, brand का काम क्या होता है, कि एक focus point बनाना, customer के mind में in space, इस in space मतलब जो खली जगा बची है, customer के mind में, दस product ने तो जगा बना लिये, उसके बाद जगा बची है, तो हमारा product उनके mind में fit हो जाना चाहिए, हमारा product की image fit हो जाना चाहिए, कि हम so and so brand है, हम ऐसा product प्रवाइड करते हैं, हमारा product best quality, best prices देता है, कुछ other importance भी है, हमारे product को position करने के पहला है, that is, it provides a competitive edge, competitive edge मतलब, something extra that our competitors don't have, मतलब कोई एक ऐसा additional feature, एक additional point आपका पास, जो आपके competitor के पास नहीं हो, तो वो हो जाता है competitive edge, तो positioning क्या provide करता है आपको, competitive edge प्रवाइड करता है, from other competitors of the target market, second place and intangible service within a more tangible frame of reference, positioning एक का मौर करता है, कि वो intangible services को place करता है, with the more tangible, जातर हम जो product बेचते हैं, जो sell करते हैं, उसका काम यूजियम यह दिखाते हैं कि इसको ऐसे consume करना है, ऐसे use करना है, बट हम कभी कोई position ऐसे भी करते हैं, कि हमारी services बहुत अच्छी है, लाइक मारूती का example आप लिए, वो product बेच रहे हैं, ठीक, बट उसने अपनी position कस्टमर के mind में कैसे create कर रखिये, कि सबसे ज़्यादा service stations जो है, वो मारूती के हैं all over India, ठीक है, इसलिए customer के पास satisfaction, एक point ये रहता है, कि अगर हम कल को गाड़े खरीद भी लेते हैं, और कहीं खराब भी हो गई, तो हमारे बहुत अगर ज़्यादा दूमना नहीं पड़ेगा, service station के लिए कहीं जाना नहीं पड़ेगा, मारूती का service station सब जगा अभेलेबल होगा, third importance is, helps in influencing both service development and the redesign of the existing services, positioning हमें और क्या help करता है, जो भी हम services दे रहे हैं, उसको और develop कैसे कर सकते हैं, यह जो existing services हैं, उसको redesign कैसे कर सकते हैं, for example, आप किसी particular तदे की services दे रहे हैं, चाहे आप hotel services दे रहे हो, lawyer services दे रहे हैं, hospital services दे रहे हो, कोई भी यह product के साथ, आप services दे रहे हो, अभी ठीक है, but अपने customer के माइने हमें और कैसे बने रहना है, return कैसे रहना है, तो अपनी services में हम और क्या नए changes लेके आएं, क्या चीज new लेके आएं, तो वो भी आपकी positioning help करेगी, उसको change and redesign करने में, fourth point says, follow considerations of competition's possible moves and responses, so that appropriate action can be taken as, उनने का competitor के point of view से भी हमें कब क्या action लेना पड़ेगा, तो वो भी positioning हमें help करती है, to give the target market the reason of buying the services and then design the whole strategy, आप positioning create करेंगे customer के लिए, target customer के लिए, target group के लिए जिसको आप अपना product बेचना चाहा रहे है, तो आप यह भी तो reason एक तरीके से अपने positioning में highlight करोगे, कि हम एक reason दे रहे हैं कि क्यों हम आप product खरी दिये, आप TV में इस टाइम एड देख रहे होंगे, कि सुनाक्षि सिना का cooking oil का add रहा है, I think सफोला का या future का है, तो वो क्या हो उसमें highlight कर रहे है, तो वहां क्या है कि आप अपना खाना खाये, यहां पे excess oil आपको देखने को नहीं मेलेगा, और you can eat healthy food, तो वो क्या है हम reason दे रहे हैं कि क्यों कस्टमर हमारा यह cooking oil खरीदे, ठीक है, second आपका point is to provide guidelines for the development of marketing mix, अब जो हम four piece अपने target market को दे रहे थे, four piece मतलब जो product दे रहे थे, price दे रहे थे, promotion कर रहे थे and आपका जो place था of distribution, इसमें भी क्या changes आने चाहिए या इसकी strategy में क्या changes आने चाहिए, वो भी आपका positioning help करेगा, अगर आप same four piece रखते हो पूरे stage में तो वो काम नहीं करेगा, इसलिए आपको जरूरी है कि अगर customer के mind में बने रहना है, अपनी position अच्छी create करके रखने हैं, तो हमें marketing mix को भी change करना पड़ता है with the time, next है आपका इसमें कुछ point, topic जो है वो brand positioning के उपर है, ब्रैंड कैसे position किये जाते हैं और कैसे differentiate के जाते हैं brands, आप सब देखते होंगे कि जह हम stationary item खरीदे जाते हैं तो pencil का गाम क्या होता है, लिखने का ठीक, अब उसमें brand की बात करें तो आपको pencil में camel मिल जाएगा, doms की मिल जाएगी, और nutrage की मिल जाएगी, और आपकी classmate की मिल जाएगी, और भी कोई pencil के brand आते होंगे, तो यह क्या है, यह सारी चीजी क्या है, नाम जो हम मैं ले रहे हूं, यह सब brand है, ठीक है, हम कैसे जानते हैं, इनके नाम से जानते हैं, और इनों ने हमारे mind में को image create कर रखी है, क्या है, quality के point of view से, price के point of view से, तो इसलिए हम क्या करते हैं, वो brand positioning, company जो यह चीज करती है, हमाने दिमाग में बठालती है, कि नहीं हमें एक classmate का खरीदना है, नहीं हमें नतराज का खरीदना है, नहीं हमें camel का खरीदना है, तो यह चीज जो होती है, वो brand की positioning होती है, तो generally brand positioning मतलब just ही होता है, कि brand का नाम, logo design करना, ताकि customer 10 product में से, 10 product उसके सामने रखे जाएं, तो वो हर एक product वो अलग तरीके से वो पहचान सके, कि हाँ यह वही इसका product है, यह इसका product है, यह example आप soap में ले लिए, सारे soap आपके bathing soap होते है, लक्स भी आपका bath soap है, life boy bath soap है, detall है, goderage no.1 है, संतूर है, और भी बहुत सारे आते होंगे, medimix है आपका, यह सब क्या है, bath soap है, यह आप कैसे याद रखें मैंने, इनके नाम से, और यह इनके नाम क्या है, यह क्राइटेरिया है, of identification of the product, और यही चीज है brand positioning, तो brand positioning आपका एक नोने आप एक example बहुत अच्छा दे रखा है, महिंद्रा का है, आप यह बुक से पढ़ लिएगा, वैसे इसमें बता क्या रहे है, brand positioning can be defined as an activity of creating a brand offer in such a manner that it occupies a distinctive place, मतलब brand offering तो है, हर company की कोई product offering है, चाहे वो छोटा मोटा product हो या भग महंगा product हो, सब offer ही कर रहे हैं, बट अप customer के mind में वो अलग image कैसे create करेगा, कैसे value provide करेगा, उसको हम brand positioning बोलते हैं, तो जैसे इन्होंने कोटक महिंद्रा का example दे रखा है, उसको नाम कैसे इन्होंने क्यों कोटक महिंद्रा रखा, क्या position करने के लिए रखा, उन्होंने का कोटक, which can provide customized and one-stop solution, ठीक है, मतलब एक ऐसी जगह जहां पे आप उस सारी problem की solutions मिल जाएंगी, तो उन्होंने वो उसको नाम कोटक से रखा, for the financial services, it has unaided top of mind recall, it intends to say that with the proposition, think investment, think OTAG, मिला उन्होंने का अगर आपको कहीं भी investment करने की जूरत परती है, या पैसे से finance editor, अगर आप उच भी सोचते हो, तो आप कोटक को सोचिए, ठीक है, तो इन्होंने एक tagline दिया, और इस tagline से वो अपनी positioning बना रहे है, customer के लिए, brand positioning की definition देख लिए, positioning is a part of brand identity, एक identity, एक अलग पहचान create कर रहे है, brand positioning, and value proposition, value proposition का मतलब होता है, value offer करना, that is to be actively communicated to the target audience, and that demonstrate an advantage over competing brands, और यही एक चीज़ होती है, अगर आप अपना product अच्छे से, customer के माइंड में, उसकी image fit कर सकते हो, कि हाँ, हमारा product का नाम यह है, हमारा product का लोगो यह है, हमारा product दिखता ऐसा है, अगर आपने यह चीज़ अलग चाप customer के माइंड में, डाल दी है, तो वो आपका brand positioning कहलाता है, ठीक है, एक में इसका आपको बहुत अच्छा example देती हूं, आप सब TV देख आपको ads देखने है, ठीक है, जब आप ads देखोगे, तो आप एक चीज़ notice करना, कि जब जो भी product होगा, चाए वो toothpaste का हो, चाए वो soap का हो, या वो आपके hair oil का हो, किसी चीज़ का भी आप अगर ads देखोगे, तो आप एक चीज़ यह notice करना, बहुत सारे product के ads में, जो product का color हो पहता है, वो similar तरह के जो कपड़े होंगे, वो उस ad में actor या actresses भी पहने होंगे, इसके example में आपको देथी हूं, जैसे रनवीर सेंग का ad करते है, तो close-up gel toothpaste, red color का है, तो आपने देखा होगा, वो red color के कपड़े, red color के coat पहना होगा, या वेक लड़की की साहता है, कि हार ग तो उसमें भी आप देखोगे, लड़की white and red को combination पहनी होती है, वालनी का ad, अगर आपको देखने को मिले तो वालनी का ad, जो strips है, orange and purple, उसी strips के अगर आप देखोगे, तो सौनाली बेंदरे साडी पहनी है, तो ये क्या चीज़ कर रहे हैं, हम कही ना कहीं कास्टमर के mind में color अगर भी फिट बिठा रहे हैं, logo, slogan, product फिट बिठा ही रहे हैं, और उसको ये कोशिश कराते हैं, हम एड के थरू कि कस्टमर हमारे अगर पूछा जाए कि आपने उसका ad देखा है, तो कस्टमर के दिमाग में हमाई product का ad भी याद रहना चाहिए, तो ये सब चीज़ें परचान बनाना in the consumer minds, generally termless positioning, उसको हम positioning बोलते हैं, अब एक उनों ने यहाँ पर factors कुछ बताए हैं, कि जब हम positioning करते हैं, तो कुछ ऐसे factors भी होते हैं, जो positioning को disturb करते हैं, ये affect करते हैं, अगर आप इन चीज़ों को ध्यान नहीं देंगे तब, तो पहला है brand attribute, brand attributes means brand के features, what brand delivers through features and benefits to consumers, अब मान लिए प्रोडक्ट आप कुछ बेच रहे हो, और उसके आप ऐसी positioning कर रहे हैं, जो वो actual में दे ही नहीं रहा है customer को, मान लिए एक mobile phone है, mobile phone वो एड दिखा रहे हैं, कि इतने MAH की battery है, जो आपकी इतने घंटे तक चलेगी, जो actual में नहीं दे रही है, तो customer वहाँ पे, क्या होगा, positioning नहीं create हो पाईगी customer के mind में, तो इसलिए आप कोशिश ये करिए, जो product आप दे रहे हो, उसमें जो features आप highlight कर रहे हो, वो features उसमें होना चाहिए, आप यह ऐसा नहीं कि सुफ और लिए आपने बता दिया, बट ऐसा product में कुछ है ही नहीं, दूसरा positioning को क्या affect करता है customer consumer के expectation, मतलब जो चीज़ वो expect करते हैं, कि हमें इस product से मिलना चाहिए, वो चीज़ भी आपकी positioning को affect करेगी, वही मैंने example अब जैसे for example, mobile के ले लिए, हम mobile phone खरीते हैं, तो इता ता expect करते हैं, कि एक साल तक phone अच्छा चले, उसकी battery भी अच्छी चले, कोई जाद hang-up ना करें, तो अगर ये चीज़ मालिये हमारे expectations फुल्फिल नहीं होते हैं, तो हमारे मेरे माइंड में तो ये positioning उसके अच्छी नहीं बनेगी, सो लोग Samsung phone पसंद करते हैं, और हजार लोग ऐसे हैं, जो Samsung phone नहीं भी पसंद करते हैं, ठीक है, क्यों नहीं पसंद करत गरब हो जाती है, ये खराब हो जाती है, तो जब उनकी जो expectation थी, उमीद थी product से, नाम के हिसाब से, वो उन्हें मिली नहीं तो वहाँ पे positioning आपकी गिर जाएगी, customer के mind में position अच्छी नहीं बनेगी, third is competitor attributes, now what we have to see is, what our competitor is providing best features or the product features in their product, उसको भी ध्यान रखना है, what other brands in the market offer through features and benefits to the consumer, हम जो provide कर रहे हैं, वो तो ठीक है, बट हमारा competitor अपने product में क्या provide कर रहा है, उसको भी ध्यान रखो जब आप position करोगे, ठीक है, क्योंकि आपको image लग बनानी है, same image नहीं बनानी है, और अलग image तब बनाओगे, जिब दूसरों से अलग position क्रेट करोगे, अलग thought लेके आओगे, अलग product में कुछ features लेके आओगे, या अलग slogan लेके आओगे, अलग add एक तरीके का दिखाओगे, तो वो सारे चीज़ें आपकी computer के perspective से रहेंगे, price also pays an important role while positioning a brand, price is an easily quantifiable factor against computer, हम सौरबेगा product खरीद के लेके आए, और एक हमारा ही competitor है, जो मोबाइल में ले लिया, example, Samsung बहुत महेंगे phones बेच रहा था, एक उसने S series launch की थी, उसमें, उन्होंने model सो बहुत launch करें, अगर phone जैसे दिखते थे, वो white color के, वो 15,000 का कर दिया, 20,000 का कर दिया, ठीक, MI आ गया, Micromax आ गया, उन्होंने कम features में आपको वही camera quality प्रोवाइड करने लगे, वही सब चीज़े प्रोवाइड करने लगे, तो क्या कर रहा हुने, प्राइस के हिसाफ से अपनी positioning क्रेट कर ली, MI ने, अपनी over top पे आ गया, Samsung से भी उपर पे आ गया, तो इसलिए कोशिश आपकी ये भी रहने चाहिए, कि जो भी आप price set कर रहे हो, वह competitor के से कैसे set कर रहे हो, क्या ऐसे features हैं हमारे हो सकता हम अगर कुछ अलग feature देना है, तो हो सकता हम अपने price बढ़ा सकते हैं, तो हम लोग हमसे खरीदेंगे, मगर वन्ना आप ये देखे कि आप अलग कैसे price के terms में customer को target कर सकते हो, और उनके mind में position create कर सकते हो, through pricing of your product, price बहुत बड़ा role play करता है, कि customer बहुत जल्ली switch कर दया, क्योंकि हर किसी को चाहिए कि कहां उसका money save हो रहा है, ठीक है, हम अगर 100 पर में cheese लेके आ रहे हैं, 100 ग्राम की और एक हमें 90 रुपीज में 100 ग्राम की बहुत है, तो obviously लोग 90 रुपीज का खरीदेंगे, 10 रुपे बचाना चाहेंगे लोग, 5th factor जो affect करेगा, brand positioning बहोगा, आपका consumer perception, the perceived quality and value of your brand in consumer mind, perception क्या होता है, नजरिया, simple words में बोले हम लोग, कोई भी चीज जो हम देखते हैं, और अपने mind में उसका meaning बना लेते हैं, या उस चीज जो देखे वे को meaning देते हैं, उसको हम बोलते हैं, perception, तो जो perceived quality मतलब, जैसे हमने देखी और हमारे mind में जो image बनी, और वैसी अगर चीज हमें नहीं मिली, वैसी value हमें नहीं मिली, तब भी आपके brand positioning affect होगी, जो है हमारा brand positioning versus product positioning, आप यह सोच रहे होगे, है तो दोनों एक ही चीज, एक ही जैसे काम है brand positioning and product positioning, but there is a difference between brand positioning and product positioning, product means simple, जो हम product बना रहे हैं, और उसको, उसके जो basic features है, अगर मैं pen है, तो pen मतला smooth writing होने चाहिए, इंक उसका spread नहीं होना चाहिए, value provide होने चाहिए, एक लिखने में लोगों को enjoyment होना चाहिए, तो यह simple product positioning बनी, बट जब हम brand की बात करते हैं, तो brand pen तो सब भी काम की करते हैं, लिखने का positioning को बुछ सब की, और जब brand की बात करें, तो आपका 10 रुपे वाला pen की अलग positioning है, 100 रुपे का Peter Parker का pen अलग positioning है, और 200 रुपे वाला भी pen है, तो उसकी भी positioning अलग है, तो वो काम तो सब भी की जैसा कर रहे हैं लिखने का, ठीक है, सब भी यूज करते हैं for writing purpose, बट जब जहां पर उसका नाम जूड जाता है, नाम जो एक identity create करता है, brand होता है, तो वो एक brand positioning हो जाती है, एक नोंने इस paragraph में यह बोला है, कि जो हमारे आपको third line से रिखाते हैं, यह देखे, नोंने का product positioning और brand positioning carry the same meaning, दोनों का same meaning है, as there are either no brands or even if there are none of them deliver any substantial different value to the customer, कोई भी different value तो नहीं दे रहा है, सब लोग का क्या है, लिखने के purpose से यूज के जाते हैं, बट क्यों difference क्यों होता है आपका brand positioning में, उन्तों नहीं का माली जी दो match box है, match box के भी brand होते हैं, आपने अगर देखा हो उस एक aim लिखा होगा, horse होगा, camel होगा, तो सारी match box तो जलाने की काम में आती हैं, ऐसे तो कोई है नहीं कि match box हैं, हम मुंबती बना दे रहे हैं, सारी चीज़े हैं to enlighten the fire उसके रही जाती हैं, उन्हों ने एक और example दे रखा है कि इंडिया में जो product categories हैं, जैसे कि like अगर हम बात करें, incense sticks, अगर बत्ती हो गई, candles हो गई, notebooks हो गई, तो यह सारी चीज़े brand के अगर होती हैं, तो सिर्फ किस purpose के लिए उस की जाती हैं इंडिया में, अगर आप इंडिया में क्या मताँ अगर आप जर्नल पब्लिक की बात करें, अगर हम कहें कि classmate कि आप 10 पर extra दो और एक कोई VIP notebook है उस वो आप सस्ने में ले जाओ, उसका नाम ही तो है, रिजिस्टर पर दिखना ही तो है, काम दोनों एक जैसे ही दिख रहे हैं, ठीक है, तो यूजिली पब्लिक जो है, सिर्फ नाम के basis पे जो है, वो extra पैसा देने के लिए ready नहीं होती है, और उनके लिए नाम का मतलब होता है, सिर्फ एक product, अलग-लग product की पहचान करना, identity या identification क्रियेट करना, उससे उपर कुछ नहीं है, बट उसका meaning आप नहीं रहेंगे कि product positioning क्या होता है, brand positioning क्या होता है, product positioning brings us to the idea of functional value, functional value means जो वो function perform करता है, ठीक है, whereas positioning talks about, whereas brand positioning talks about something above and beyond the functional value, product positioning क्या कहरा है, जो वो function perform करेगा, ठीक है, अगर मैं थर्मो स्टील की bottle लेती हूँ, ठीक है, अब थर्मो स्टील क्या है, एक product है, उसकी positioning यह है, कि अगर थंडा पानी रखोगे तो थंडा रहेगा, गरम पानी रखोगे तो वो गरम रहेगा, यह product की positioning हो गई, जो वो function perform करेगा, बट वहीं पर अगर हम जोड हो दिये, वो हो गई, brand positioning क्यों हो गई, क्योंकि उसमें जब नाम जोड़ गया, तो सिर्फ function से भी और चीज़े उपर जोड़ गई है, ठीक है, क्योंकि वो नाम की भी एक value होती है, जो add आती है, हमारे positioning या product में, तो इसमें होने काया कि beyond the functional value for which customer is willing to pay more and when asked to recall, he may recall that brand more and given chance to reply, he will associate that brand with many elements, ठीक है, अब कपडों की बात करें, सब कपडों का purpose ही होता है, आपको लवाइस का कपड़ ले लो, आप कोई महेंगे brand का ले लो, मडाम के ले लीजिए, या फिर आप पीटर पारकर ले, sorry not पीटर पारकर, पीटर इंगलेंड के ले लीजिए, और आपका कौन से एलन सोली है, लेडीज में अगर हम बात करें, तो लेडीज का मडाम हो गया आपका, मुझे याद में नहीं आ रहे हैं, ऐसे अब क्या है, बहुत सारे normal clothes भी होते हैं, आप local shop से भी कपड़े खरी सकते हैं, अगर आप पैंटलून्स हो गया, तो अगर आप ऐसे high five brands में भी जाके आप खरी सकते हैं, तो क्या होता है, जब वो यह नाम जुड़ जाते हैं, नामों के भी value होती है, इन नामों के भी पैसा होता है, जहां पर customer को अगर हम कहेंगे ना, कि एक आप यह ले लो local ABC वाला पर्स, और एक आप हम लेडीज को कह रहे हैं, लूई बिटॉन वाल तो लूई विटॉन के लिए 100 रुपे या 1000 रुपे भी एक्स्ट्रा या जादा जो हैं, वो 10 टाइम से जादा पैसा देने के लिए तैयार हो जाएंगे, तो वो होता है आपका brand की positioning करना, product positioning का मतलब होता है, सिर्फ जो product जिस चीज के लिए बना है, जिस function परफॉर्म करने के लिए बना है, वो अगर पूरी कर रहा है, तो वो होता है, आपकी product positioning, अगर मैं बोलूँ कि mobile phone है, अगर वो number one highlight कर रहे है, in terms of their, नाम के हिसाब से, यह highlight कर रहे है, in terms of the, सबसे अच्छा phone है, in battery backup, तो battery backup क्या है, functional value है, और यह जो positioning कर रहे है, हम product positioning कर रहे है, ठीक है, on the other hand, is an outcome of perception of the particular segment, यह target segment, and it is a brand subjective or perceived attribute, तो brand positioning कर जाती है, एक जो value, image हमारे mind में बनी है, यह जो चीज हमने observe करी है, हाँ यह हाँ यह हाँ फाई महंगा brand है, तो हाई फाई महाँ जब बोल देता है, हाई फाई मतलब quality बहुत अच्छी यूज़ की गई होगी, बहुत जल्दी खराब नहीं होगा, लंबे समय तक चलेगा, अगर हम इसको use करेंगे, तो हमारे image बढ़ेगे, हमारा status बढ़ेगा, वो आपकी brand positioning में जुड़ जाती है, कई सारी चीज़े जुड़ गई न, function value से, तो यह आपकी brand positioning होगी है, चलिए आज इतना ही रखते है, next video में हम लोग strategies discuss करेंगे, what all are the strategies for creating a positioning,